नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में Realme 8S 5G vs Realme Naso 30 का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो Realme 8S 5G में 6.4 इंच जबकि Realme Naso 30 में 6.39 इंच की लेंथ मिलती है जो की सेम जैसी ही है विडि की बात करें तो Realme 8S 5G में 2.94 इंच जबकि Realme Naso 30 में 2.97 इंच की विडि मिलती है बात करें थिकनेस की तो Realme 8S 5G में 0.35 इंच जबकि Realme Naso 30 में 0.37 इंच की थिकनेस मिलती है जो की Realme 8S 5G थे ज्यादा है अब बात करते है वेट की तो Realme 8S 5G में 191 grams जबकि Realme 30 में 192 grams का वेट देखने को मिलता है जो की सेम जैसा ही है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है बात करें डिस्प्ले साइज की तो दोनों फोन में सेम ही 6.5 इंचर मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही 1080 by 2400 मिलता है स्क्रीन टु बोडी रेशियो Realme 8S 5G में 83.92 प्रतिशत जबकि Realme 30 में 83.36 प्रतिशत मिलता है बात करें पीपी आइडेंसिटी की तो दोनों फोन में सेम ही 405 पिक्सेल प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताए की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो Realme 8S 5G में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Wide Angle Primary Camera, Macro Camera, Depth Camera देखने को मिलता है और Realme Nazo 30 की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Macro Camera, Depth Camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो दोनों फोन में 8 different type के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें फ्रंट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो दोनो फोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की 6 दिफरेंट फीचर्स मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो Realme 8S 5G में Mali-G57MC2 जबकि Realme Nazo 30 में Mali-G76MC4 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Realme 8S 5G में Mediatek Dimensity 810 और Realme Nazo 30 में Mediatek Helio G95 मिलता है बात करें RAM की तो Realme 8S 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 6GB 8GB की RAM मिलती है जबकि Realme Nazo 30 में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 4GB 6GB RAM मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते है वो Realme 8S 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB 128GB की Storage मिलती है जबकि Realme Nazo 30 में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 64GB 128GB Storage मिल जाती है Expandable Memory की बात करें तो Realme 8S 5G में अप्टो 1TB जबकि Realme Nazo 30 में अप्टो 256GB है ओपरेटिंग सिस्टम दोनों फोन में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी की बात करें तो दोनों फोन में 5000mAh देखने को मिलती है अई अब में फीचर को देखते है Colors की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही दो Colors ओप्शन देखने को मिलते है सब Information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Realme 8S 5G में 2 variant देखने को मिलते है जो की 6GB RAM 128GB Storage के साथ 17,999 रूपीज 8GB RAM 128GB Storage के साथ 19,999 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें Realme Nazo 30 की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते है जो की 4GB RAM 64GB Storage के साथ 12,999 रूपीज 6GB RAM 128GB Storage के साथ 14,499 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Realme 8S 5G में 4 फायदे और 0 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Realme Nazo 30 की तो उसमें 5 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है Main Camera में Realme 8S 5G आगे है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi Note 10 Pro है जो की 17,857 रुपे में मिलता है दुसरा Realme Nazo 30 Pro है जो की 14,999 रुपे में मिलता है तीसरा Realme 8 है जो की 13,999 रुपे में मिलता है और लास्ट Competitor Phone की बात करें तो उसमें Realme Nazo 35G है जो की 15,999 रुपे में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना